तो दोस्तों आज जो शब्दावली जिसके बारे में आप इस वीडियो में पढ़ेंगे वो है सत्याग्रह। ठीक है, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shiw Raj singh, स्वागत है आपका मेरे channel History with Singh में। ठीक है, आशा है आप लोग अच्छे से होंगे, बढ़िया अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो मैं UGC NET का जो सिलेबस history का है दोस्तों, उसकी जो शब्दावलियाँ जो संकल्पनाएं वाला पार्ट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। कई सारे वीडियो पीछे भी अपलोड कर दिए हैं, आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिए, नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज जो है मैं आपको सत्याग्रह जो शब्दावली है इसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आइए समझिए सत्याग्रह को, सत्याग्रह क्या है। देखिए गांधी जी क्या कर रहे हैं सत्याग्रह के बारे में, ठीक है, इसे आप देखें। गांधी जी के शब्दों में सत्याग्रह शारीरिक बल नहीं है। ठीक है, सत्याग्रही शत्रु को कष्ट नहीं पहुंचाता, वह अपने शत्रु का विनाश नहीं चाहता। ठीक है, सत्याग्रह के प्रयोग में दुर्भावना के लिए कोई स्थान नहीं होता। ठीक, तो ये सत्याग्रह के जो आ, पे गांधी जी का क्या विचार था, सत्याग्रह के बारे में इन्होंने क्या बताया, ये आप जो है समझ गए। ठीक है, अब देखिए आगे, सत्याग्रह का शाब्दिक अर्थ सत्य के प्रति आग्रह है। ठीक है, और देखिए सत्याग्रह के बारे में समझिए। सत्याग्रह को सत्य को ही अपनी शक्ति बनाकर अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाना। ठीक है, यह है सत्याग्रह। सत्याग्रह को महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान अंग्रेजों के विरुद्ध एक अचूक अस्त्र के रूप में प्रयोग किया था। ठीक है, यह आपने आंदोलन देखा था कि कैसे जो है, आगे मैं वीडियो बनाऊंगा दोस्तों और डिटेल में आप आगे देखिएगा। तो इसमें आंदोलन में जो है गांधी जी ने जैसे असहयोग जो है आंदोलन था, सबने अवज्ञा आंदोलन था, ठीक है, तो और भारत छोड़ो आंदोलन भी आपने देखा था। तो उसमें जो है गांधी जी ने इसको पूरा प्रयोग किया था और पूरी जो है अंग्रेज जो है बिल्कुल त्रस्त हो गए थे गांधी जी के इस अचूक अस्त्र से। ठीक है, तो इसे आगे के वीडियो में आपको बताऊंगा, पूरा चलूँगा तो आप देखेंगे और अच्छी तरीके से समझेंगे। और देखिए यह सत्य और अहिंसा पर आधारित था। ठीक है, सत्याग्रह क्या है, यह सत्य और अहिंसा पर आधारित था। अब देखिए असहयोग, सविनय अवज्ञा, हड़ताल, अनशन और उपवास सत्याग्रह के विभिन्न प्रकार हैं। ठीक है, कितने प्रकार में इस सत्याग्रह का किस किस तरह से प्रयोग करते हैं, इसके आपने ये रूप देखे, असहयोग, सविनय अवज्ञा, हड़ताल, अनशन, उपवास, सत्याग्रह, ये सब जो है सत्याग्रह के विभिन्न रूप हैं। ठीक, तो समझ गए आप, यहाँ तक क्लियर हुआ।
आगे देखिए, महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग 1917 ईस्वी में बिहार के चंपारण जिले में किया था। दूसरी बार इसका प्रयोग इन्होंने 1918 ईस्वी में अहमदाबाद में किया और उसी वर्ष खेड़ा आंदोलन के दौरान इन्होंने इसका तीसरी बार प्रयोग किया। ठीक है, तो ये उदाहरण हो गए कि सत्याग्रह का कब प्रयोग हुआ, क्या हुआ। ठीक है, तो आशा है दोस्तों आपको सत्याग्रह के बारे में समझ में आ गया होगा। बाकी कुछ आपको अगर कंफ्यूजन होगी तो कमेंट में पूछ लीजिए। बस दोस्तों ये वीडियो इसी पे समाप्त करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।